हेलो दोस्तों, नमस्कार, स्वागत है। कैसे हैं दोस्तों? आज हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं स्विच बोर्ड की रिप्लेसमेंट कैसे करनी है। दोस्तों यहाँ पर आप देखेंगे तो स्विच है, यहाँ पर एक सॉकेट है, तो इस सॉकेट और स्विच बॉक्स को हम चेंज करेंगे। यहाँ पर हम मॉड्यूलर स्विच बोर्ड लगाएंगे क्योंकि यहाँ पर पुरानी स्विच है ना, इसकी वजह से शॉर्ट और स्पार्क हो रहा है। तो कई बार हमें यहाँ पर घर वालों की कंप्लेंट आई थी कि शॉर्ट भी लग रहा है, तो इसकी वजह से आज हम इसको चेंज करने वाले हैं। और मॉड्यूलर स्विच बोर्ड में किस तरह से कनेक्शन करना है और यहाँ पर हम कैसे इसको फिट करेंगे, तो इस वीडियो में आज हम देखने वाले हैं। तो दोस्तों इस वीडियो को शुरू करूँ उससे पहले मैं आपसे रिक्वेस्ट कर दूंगा, अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, इस वीडियो को लाइक कर देना और दोस्तों अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो आप अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर भी कर सकते हैं। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। दोस्तों इसके लिए मैंने यहाँ पर एक पनामा की मॉड्यूलर फ्रेम ली है और मेरे पास कुछ स्विच और सॉकेट भी है, इसमें से हम उपयोग करेंगे। तो हम यहाँ से छः स्विच सिलेक्ट कर लेते हैं। यहाँ पर दो, तीन, चार, पाँच, छः हमारे पास स्विच हो गई है। तो अभी हम छः स्विच को यहाँ पर उपयोग करेंगे और एक सॉकेट ले लेते हैं। तो चलिए मैं इसको फटाफट पहले खोल लेता हूँ। उसके बाद मैं यहाँ से वन बाय वन स्विच भी ले लूँगा छः। तो ये हमारी हो गई छः स्विच। तो दोस्तों ये छः स्विच और एक सॉकेट मैंने यहाँ ले ली है। अभी इसमें हम एक सॉकेट को पहले यहाँ फिट कर लेंगे। यहाँ पर हमारी लास्ट में एक सॉकेट लग गई है। अभी हमें वन बाय वन यहाँ पर स्विच लगानी है। दोस्तों यहाँ पर हमारी छः स्विच लग चुकी है एक सॉकेट के साथ। तो अभी हमें क्या करना है, यहाँ से हमें सबको एक बार पहले हम सप्लाई दे देंगे। यहाँ मेरे पास कुछ वायर पड़ी है, मैं उसका इस्तेमाल कर लूँगा। दोस्तों अभी जो ये नीचे वाली जो लाइन है, मतलब स्विच इस तरह से ये सीधी स्विच है यहाँ पर, और इसको आप ऐसा उल्टा करेंगे तो नीचे वाली जो लाइन होती है उसमें हम एक कॉमन, जैसे कि इस सबको स्विच को हम शॉर्ट करेंगे एक रेड वायर की मदद से, जिसको हम फेस बोलते हैं, जिसमें से हमें पावर आता है, करंट आता है, उस करंट से हम इसको डायरेक्ट यहाँ तक पहुँचाएंगे। ठीक है, तो पहले चलिए मैं इस सब स्विच को लूज कर लेता हूँ। दोस्तों अभी क्या करूँगा मैं, इसमें से इतना एक टुकड़ा अभी फ़िलहाल के लिए लूँगा क्योंकि हमें हमारा पुराना बोर्ड है उसके साथ ही कनेक्ट करना है। तो मैं इतना टुकड़ा लेकर उसको छील लूँगा पूरा। और आप ऐसे भी कर सकते हो, इसको आप इस तरह से भी लगा सकते हो। मान लीजिए यहाँ से आया, यहाँ तक गया, आप टुकड़े करके या फिर यहाँ से बीच में से आप इसको छील के इस तरह से लगा सकते हैं। लेकिन मैं ऐसा नहीं करूँगा, मैं डायरेक्ट सीधा वन पीस लगा दूंगा, जैसे हमारी पुरानी वायरिंग में होता था उसी तरह से। जो ऊपर की जो अपर लेयर है उसको हम निकाल देंगे पीवीसी कोटिंग को, और यहाँ से हम लास्ट तक पहुँचाएंगे, आखिरी तक। वन बाय वन स्विच में से पार करवाते करवाते हम वहाँ तक उसको लेके जाना है। तो दोस्तों यहाँ तक इसको मैं लेकर आया हूँ। जो बाकी का एक्स्ट्रा वायर है उसको मैं यहाँ से कट कर दूंगा। कट करने के बाद मैं इन सबको टाइट कर दूंगा।
अभी दोस्तों यहाँ का काम हो चुका है। अभी क्या करना है कि ये जो स्विच है हम इसको सॉकेट के साथ लगाने वाले हैं। तो क्या करेंगे, सॉकेट के साथ लगाने के लिए यहाँ पर आपको देखना है, स्विच में आपको यहाँ एल और एन दिखेगा। इसमें एक जगह पर एल लिखा होगा, एक जगह पर एन लिखा होगा। तो हम क्या करेंगे कि यहाँ पर मान लीजिए ये एल है, यहाँ पर एल लिखा है, ठीक है, सॉरी यहाँ पर न्यूट्रल का एन लिखा है, तो यहाँ पर ये एल है। तो हम क्या करेंगे, ये स्विच जो हमारी इसके लिए यूज़ करने वाले हैं तो इसको हम यहाँ से शॉर्ट कर देंगे। उसके लिए भी मेरे पास एक छोटा सा टुकड़ा है तो मैं उसी का इस्तेमाल करूँगा। यहाँ देख लेता हूँ कितनी ज़रूरत है, उतना ही काट लूँगा मैं इसको। अभी दोस्तों यहाँ का हमारा काम हो चुका है ख़त्म। अभी क्या करना है कि हम जो नीचे वाली लाइन है उसमें किसी भी एक में, हम किसी भी एक में जो फेस होता है हमारा मेन लाइन का जो हमारा फेस आता है करंट वाला, उसको हम किसी भी एक स्विच के साथ यहाँ जोड़ देंगे। मान लीजिए यहाँ जोड़ सकते हैं, यहाँ जोड़ सकते हैं, क्योंकि सब जगह पे उसका करंट पहुँचना है। जैसे हम इस स्विच को ऑन करेंगे तो यहाँ पर आ जाएगा। अभी न्यूट्रल का जो हमारा वहाँ पर है तो वो एक न्यूट्रल वहाँ पर ऑलरेडी पड़ा होगा स्विच बॉक्स में, तो वही न्यूट्रल हम यहाँ पर यूज़ करेंगे। और इन सब की स्विच की जो वायरिंग ऑलरेडी पुरानी आ रही है उसी को हम यहाँ पर लगाएंगे। पहले हम इस वायरिंग को एक एक करके लगाएंगे, बाद में हम यहाँ पर फेस कनेक्ट करेंगे। और दोस्तों यहाँ पर अगर आपके घर में अर्थिंग की व्यवस्था है तो आप अर्थिंग लगा सकते हैं, नहीं है तो कोई दिक्कत नहीं है। तो चलिए दोस्तों इसको अभी हम लेकर चलते हैं वहाँ स्विच बोर्ड के पास। दोस्तों यहाँ पर सबसे पहले तो हमारी कनेक्शन अभी चालू है, बंद नहीं करेंगे और डायरेक्ट इसको हम ओपन कर लेते हैं स्विच बोर्ड को। दोस्तों ये है इस तरह का हमारा स्विच बोर्ड। इसमें हमने जो यहाँ पर आपको दिखाया था कनेक्शन, ये सारे हमें यहाँ से रिमूव करने होंगे। सबसे पहले यहाँ पर हम ये अर्थिंग का हमारा वायर है इसको निकाल लेता हूँ। तो दोस्तों ये जो आप स्विच देख रहे हैं इसमें हमें थोड़ा चेंजेस करना पड़ेगा, क्योंकि हमने इसको ओपन किया बाद में पता चला अभी ये हमारी जो है वो ऑन ग्रिड से चल रही है, मतलब जो हमारी गवर्नमेंट की बिजली आ रही है उसके ऊपर ये चल रहा है स्विच और कनेक्शन। और ये बाकी की जब यहाँ पर चार स्विच जो आप देख रहे हैं, ये चारों चार स्विच अभी हमारी इन्वर्टर के ऊपर है। यहाँ पर देखिए ये जो सप्लाई रेड वायर है ये इन्वर्टर से हमारी जो पावर आ रही है उसके ऊपर है। और ये वाली जो आप प्लग और सॉकेट देख रहे हैं यहाँ पर, ये जो दोनों है इसको हम ऑन ग्रिड पर ही लगाएंगे, ऑन ऑन ग्रिड पर ही चलाएंगे। लेकिन इसके लिए हमें यहाँ पर थोड़ा चेंजेस करना पड़ेगा। तो ये जो हमने स्विच बॉक्स एक सॉकेट और इसका कनेक्शन किया था, तो हमने क्या किया था, इन सारों को लगाया था। अभी ये लास्ट वाली है उसको हम यहाँ से रिमूव कर देंगे। ये जो एक्स्ट्रा वायर है इसको मैं यहाँ से काट लूँगा, क्योंकि अभी ये हमारा स्विच और ये ऑन ग्रिड पर हो जाएगा। तो मैं इसको पहले कट कर लेता हूँ वायर को। तो अभी दोस्तों हम क्या करेंगे, सबसे पहले जो ये हमारे ये न्यूट्रल वाला वायर है इसको हम यहाँ पर फिट करेंगे, यहाँ से निकालेंगे सॉकेट के साथ हम इसको यहाँ पर लगा देंगे। पहले हम जो ऑन ग्रिड वाली है, मतलब सरकारी जो बिजली से हम चला रहे हैं सॉकेट को, उसको यहाँ पर हम टाइट फिट कर देंगे, लगा देंगे, इंस्टॉल करेंगे। ये अर्थिंग की केबल है तो इसको भी मैं यहाँ लगा ही देता हूँ साथों साथ।
दोस्तों मैं ये वन बाय वन यहाँ पर रिप्लेस करके आपको इसलिए दिखा रहा हूँ कि अगर आप इन सारों को एक साथ में निकाल देते हो तो फिर आप कंफ्यूज हो जाओगे कौन सा वायर कहाँ लगाना है। इसलिए मैं आपको यहाँ पर वन बाय वन दोस्तों यहाँ पर मैं चालू लाइन में आपको ये दिखा रहा हूँ, आप ऐसा बिल्कुल मत कीजिएगा। आप अगर ये काम करते हो तो सबसे पहले आप इसको बंद कर लीजिए, ठीक है, उसके बाद ही ये काम कीजिए आप। अभी हमने जो ये गवर्नमेंट वाला है यहाँ पर जो कनेक्शन जो ऑन है अभी चालू है, चालू लाइन है, तो इसको भी मैं यहाँ से निकाल लेता हूँ और इसको मैं यहाँ पर, तो यहाँ पर देखिए ये हुआ है काम हमारा कंप्लीट। अभी यहाँ से हमें जो एक एक केबल है उसको यहाँ फिट करनी है, तो निकाल कर हम वन बाय वन इसको यहाँ लगा देंगे। तो सबसे पहले हम जो ये नीचे वाली केबल है इसको यहाँ से रिमूव करेंगे, क्योंकि ये लाइट की है, तो हम बाद में ही करेंगे, नहीं तो हमारे घर की लाइट अभी जो ऑन है वो बंद हो जाएगी, मतलब यहाँ की जो बल्ब जल रही है वो बंद हो जाएगी। तो इसको मैं बाद में करूँगा। यहाँ पर एक फिट, पहले मैं ये दूसरी वाली केबल है इसको मैं यहाँ से ले लेता हूँ। चेक कर लीजिए आप कनेक्शन तो नहीं आ रहा है ना, उसको मैं यहाँ पर दूसरे वाले पॉट में लगा दूंगा। वैसे एक्चुअल में वो स्विच भी हमारी सेकंड नंबर पे थी, इसलिए मैं इसको सेकंड नंबर की स्विच में लगा रहा हूँ। अभी दोस्तों यहाँ पर जो आप देख रहे हैं लास्ट में, तो तीसरे नंबर की जो स्विच है वो हमारे बाथरूम के अंदर जो प्लग लगा हुआ है हुआ है उसकी स्विच है, तो इसको भी मैं यहाँ से रिमूव कर लूँगा और उसको भी मैं तीसरे नंबर पर लगा दूंगा। तो ये भी लग गई, दोनों वायर लगी। अब फर्स्ट में हमें लगानी है, क्योंकि बाकी की दो स्विच है जो उसको हमने छोड़ दिया है, क्योंकि उसके अंदर हम एक और यहाँ पर जो हमारा कैमरा लगा हुआ है उसकी हम स्विच लगाने वाले हैं, इसलिए अभी फ़िलहाल हम दो स्विच को नहीं छेड़ेंगे, पहले की जो तीन है उसको रखेंगे। तो अभी बारी है यहाँ पर हमें जो तीसरी जो बल्ब की स्विच है उसको यहाँ पर लगाना है। तो इसके लिए मुझे जैसे ही मैं केबल निकालूंगा लाइट बंद हो जाएगी, तो मैं पहले कैमरे का जो फ्लैश लाइट है उसको ऑन कर लेता हूँ। दोस्तों यहाँ का काम हो चुका है। अभी क्या करना है, हमें इसमें से किसी एक में तो हमारा यहाँ का जो पावर आ रहा है वो पावर हमें इसमें से किसी एक के साथ देना है। मैं इसको पहले थोड़ा लूज़ कर लूँगा और उसके बाद मैं यहाँ से का जो हमारा मेन फेस है इसको रिमूव कर लूँगा।
तो मैं यहाँ से निकाल लेता हूँ और ये स्विच बोर्ड को मैं रख दूँगा साइड में कहीं। दोस्तों अभी ये सब कनेक्शन ऑन है तो आप बिना सोचे कहीं पर भी हाथ मत, बिना सोचे आप कहीं पर भी हाथ मत डाल दीजिएगा, नहीं तो जान के लाले पड़ जाएंगे। तो देखिए यहाँ मैंने जैसे ही इसको सप्लाई दे दी, ये हो गया है ऑन। इसको मैं यहाँ से फिट कर लूँगा। तो ये सारा कनेक्शन हमारा हो चुका है कंप्लीट। अभी हम इस सॉकेट को भी चेक करके देख लेंगे कि यहाँ पर पावर आ रहा है या नहीं। स्विच ऑन करके देख लेंगे तो यहाँ पर देखिए सप्लाई आ रहा है, आपको दिखा रहा हूँ मैं, ठीक है। तो ये थी इस तरह की हमारी वायरिंग। अभी मैं इसको सारे वायर को अपनी जगह पर अंदर पहुँचा कर बंद कर दूंगा। तो बस दोस्तों इतना सा काम था। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ लाइक कर देना और सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलना। तो मिलते हैं वीडियो में। गुड बाय, thank you, जय माता दी।